जैसे हम लोग जानते हैं कि आजकल diabetes एक काफ़ी आम बीमारी बन चुकी है, पर अगर जिसे हम कंट्रोल में ना रखें तो वो एक जानलेवा बीमारी का रूप भी ले सकती है। हमारी जीवन शैली और खान पान में जो कुछ बदलाव आया है वो एक मुख्य कारण बन चुके हैं diabetes होने का। अगर हम diabetes कंट्रोल में नहीं रखते हैं तो diabetes एक दूसरे बीमारियों का घर बन सकती है। इसीलिए बहुत ज़रूरी है ये जानना कि हमें ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो नहीं खानी चाहिए जिसकी वजह से हमारी शुगर्स अनकंट्रोल रहेगी और अनकंट्रोल्ड शुगर्स हमारे बॉडी को अंदर से डैमेज करती रहेगी। यूजुअली ऐसी चीज़ें जो मीठी नहीं होती है बट जिनमें कार्बोहाइड्रेट लेवल हाई होते हैं वो भी diabetes को नुकसान पहुंचाते हैं, क्योंकि हाई कार्बोहाइड्रेट फूड से शुगर्स इमीडिएटली बढ़ जाती है और ये बढ़ी हुई शुगर ही हमारे बॉडी को अंदर से डैमेज करती है। सो, ऐसी कुछ चीज़ें जैसे चीनी, शहद, गुड़, गन्ना, मिठाइयाँ, ये सब चीज़ें जो डायरेक्ट हाई शुगर फॉर्म में होती है, हमें इनका सेवन पूरी तरह से टालना चाहिए। कई बार हम सुनते हैं कि ठीक है चीनी नहीं चलती तो आप गुड़ की चाय पी सकते हो। सो चाय अगर आप पीना चाहते हो तो मेक श्योर उसमें किसी भी तरह का स्वीटनिंग एजेंट, गुड़ या चीनी, इसका इस्तेमाल आप ना करें। एनी बेकरी आइटम्स, खारी, ब्रेड, बिस्किट, टोस्ट, इनमें काफ़ी मात्रा में कार्बोहाइड्रेट होता है, ये सब मैदे से बनती है और इनमें घी का जो ट्रांस फैट्स का एक रूप है उसका इस्तेमाल होता है, तो वो अवॉइड करिए क्योंकि ये ट्रांस फैट हमारे बॉडी के बैड कोलेस्ट्रॉल्स को बढ़ाते हैं और जिससे सिर्फ ना ही diabetes में प्रॉब्लम होती है बट हमारे हार्ट के ऊपर भी प्रॉब्लम हो सकती है। फ्रूट्स एक हेल्दी ऑप्शन है diabetes के लिए, नो डाउट, बट ऐसे फ्रूट्स जिनको हम खाने से हमारी शुगर लेवल्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, ऐसे फ्रूट्स हमें अवॉइड करने चाहिए। आमतौर पे आम, केला, चिक्कू, अंगूर, सीताफल, इनमें जो फ्रुक्टोज़ की लेवल है, फ्रुक्टोज़ एक प्रकार की शुगर है जो फ्रूट्स में पाई जाती है। सो ये फ्रूट्स खाने से हमारे फ्रुक्टोज़ का लेवल बॉडी में बढ़ जाता है, जिससे इन टर्न हमारे शुगर्स बढ़ सकती है। तो ये हमें अवॉइड करना ज़रूरी है। फ्रूट जूसेस जो हमें कैंड या पैक्ड मिलते हैं वो भी हमें अवॉइड करने चाहिए क्योंकि उनमें बेसिकली हाई कॉन्सेंट्रेशन में शक्कर और प्रिजर्वेटिव्स का इस्तेमाल होता है। अगर आपको फ्रूट जूस पीनी ही है तो घर में आप फ्रेश फ्रूट्स के जूसेस बना के पी सकते हैं, शहद को मिलाए उसमें। कई बार बहुत लोग पसंद करते हैं मलाई वाला दूध, विच इज़ वेरी रॉन्ग, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में फ़ैट होता है। तो अगर आप दूध पीना चाहे तो आपको वो पूरी मलाई निकाल के उस दूध का सेवन करना बहुत ज़रूरी है। घी का सेवन कम से कम करें क्योंकि घी भी एक प्रकार का फैट है जिससे हमारे कोलेस्ट्रॉल लेवल्स बढ़ते हैं। उसके बाद आलू, आलू में बहुत ज़्यादा स्टार्च और कार्बोहाइड्रेट है जो हमारी शुगर्स को बहुत स्पाइक कर सकता है, तो आलू, शकरकंद ये चीज़ें भी अपने खाने से दूर रखें। साबूदाने का भी उपयोग ना करें क्योंकि साबूदाना पचने में भी बहुत जड़ होता है, अपने मेटाबॉलिज्म को हमारे ख़राब करता है और हमारे शुगर लेवल्स को भी बिगाड़ता है। नॉनवेज में ध्यान रहे रेड मीट, अंडे का पीला जो होता है ये लोपाट, इसको अवॉइड करें बिकॉज़ ये सब डाइजेशन प्रोसेस को हमारे देरी तक चलाते हैं और साथ ही हमारे बैड कोलेस्ट्रॉल लेवल्स को भी बढ़ाते हैं। बहुत तली हुई चीज़ें, फ्राइड फूड जैसे फरसान है, समोसे है, वड़े हैं, इनका सेवन भी हमें टालना चाहिए क्योंकि जितना ज़्यादा तेल की मात्रा हम खाएंगे उतना ज़्यादा हमारा कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ते जाएगा। अल्कोहलिक बेवरेजेस, स्मोकिंग, ड्रिंकिंग, ये भी हमारे सेहत के लिए बिल्कुल अच्छे नहीं है, तो हमें इसे भी बंद करना बहुत ज़रूरी है। ड्राई फ्रूट्स में जो मीठे होते हैं जैसे खजूर है, किशमिश है, इनका सेवन भी हमें नियमित रूप से टालना ज़रूरी है। एक आध वक्त आप आपको अगर खाना है तो अपने डॉक्टर से अपने शुगर लेवल्स के बारे में डिस्कस करके आप इनका सेवन कर सकते हैं, बट नियमित रूप में आप इनका सेवन ना करें ताकि आपके शुगर लेवल्स कंट्रोल में रहे। पनीर जैसी चीज़ें, cold drinks, cream biscuits, ice creams, इन सब का सेवन भी हमें टालना बहुत ज़रूरी होता है ताकि हमारे शुगर लेवल्स कंट्रोल में रहे। सो, एक बात का ध्यान रखिए दोस्तों, जितना हम हेल्दी फूड खाएंगे उतनी ही हमारी sugar levels life long control में रहेगी और हमें शुगर के कॉम्प्लिकेशंस यानी diabetes के कॉम्प्लिकेशन से हमारी लाइफस्टाइल और डाइट बचाएगी। Thank you.
अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।